हेलो जी, स्वागत है आपका चैनल Fabric Creations में। आज हम सीखेंगे सिंपल Plazo की cutting और stitching. तो शुरू करते हैं Plazo की cutting करना। सबसे पहले हम लेंगे कपड़ा। सिंपल Plazo के लिए हमें चाहिए 2.5 मीटर कपड़ा। इसको पहले हम डबल फोल्ड करेंगे। जो आगे के पार्ट हैं पहले हम उसकी cutting करेंगे। तो हमने ली है इसकी लेंथ 34 इंच और ये हमने लेना है मार्जिन। उसके बाद हम कमर का निशान लगाएंगे। जितनी हमने कमर लेनी है उसका निशान लगाएंगे। 1-1.5 इंच उसमें मार्जिन डाल लेना है जो हमने stitching में देना है। अब हमने आसन का निशान लगाना है। हम लेंगे 15 इंच आसन। अपनी हेल्थ के अकॉर्डिंग लेना है। अगर ज़्यादा भारी शरीर है तो 15, नहीं तो 12, 13, 14 आप अपने साइज़ से ले लेना। यहाँ से हमने 1 इंच से गोलाई की शेप देनी है, नीचे से 1 इंच, कॉर्नर से 1 इंच का मेजरमेंट लेके इसके सामने ही निशान लगाना है। ये 13 इंच हमने मोरी का निशान लगाया, जिसको हम पौंचा भी बोलते हैं। लेग कर्व स्केल की हेल्प से हम इसको शेप दे लेंगे। दूसरी साइड से भी, ये आगे की साइड है। ये जो दोनों पीस की cutting हो रही है ये आगे वाले हिस्से हैं। अभी हम पीछे वाले हिस्से की cutting करेंगे। ये जो मार्जिन है नीचे वाला, अब जहाँ जहाँ निशान लगाया है थोड़ा ज़्यादा रख के आपने cutting करनी है, क्योंकि cutting तो हम बाद में भी कर लेंगे अगर एक्स्ट्रा कपड़ा होगा। ये जो है हमारे आगे के हिस्से cutting हो गए हैं, दोनों आगे वाले हिस्से हैं ये।
अब हमने करनी है पीछे वाले हिस्सों की कटिंग। ये इजी वे है कि हमने एक की कटिंग कर ली मेजरमेंट के हिसाब से। अब हम इसको बाकी कपड़े के ऊपर रख के डबल फोल्ड करके 1.5 इंच हम इससे ज़्यादा रखेंगे। 1.5 इंच ज़्यादा रख के हम इसको ऊपर तक निशान लगाते जाएंगे। 1.5 इंच ज़्यादा लेकर ऊपर तक निशान लगाते जाना है, डॉट डॉट करके। इससे जो Palazzo की शेप है अच्छी आती है। लेग कर स्केल से हम इसको शेप दे लेंगे। ये पिछले हिस्से है जो अब हम कटिंग करेंगे, ये दोनों पिछले हिस्से हैं। अब ये एक इंच के डिफरेंस से आगे से 1 इंच लेके हमने निशान ऐसे लगाना है। इससे क्या है कि जो Palazzo है जब हम पहनते हैं कई बार Palazzo ऊपर को उठता है, इससे नहीं उठता। हम इस Palazzo को सिंपल Palazzo बोलते हैं। ये बहुत ही इजी है, बहुत ही इजी है cutting इसकी, और stitching भी इजी है। आप इसको घर पे बड़ी आसानी से खुद तैयार कर सकते हैं। इस साइड से हमने उतना ही लेना है, इधर से हमने ज़्यादा नहीं करना। ये हम लगा रहे हैं पॉकेट का निशान, यहाँ पे हम पॉकेट लगाएंगे 1 इंच नीचे ऊपर से और 7 इंच लंबी पॉकेट।
ये हमने ऊपर वाला जो है, ये जो हमने स्टिच करना है ना, जिसमें हमने इलास्टिक डालनी है, वो वाला है। 1.5 इंच 2 इंच के आसपास रख लो, जितनी मोटी इलास्टिक आपने डालनी है। अगर 1.5 इंच डालनी है, 2 इंच डालनी है। अब हम पॉकेट की कटिंग करेंगे। 14 इंच, 7 इंच हमने रखनी है, ये डबल होगी। 7 इंच चौड़ाई में और 14 इंच हम लंबी रखेंगे, उसको हम डबल करके 7 इंच ही रह जाएगी वो। ये हमने 7 इंच पे निशान लगा लिया। इसकी चौड़ाई 7 इंच है और लंबाई 14 इंच रखी है। इस साइड से भी हमने आधा इंच की शेप देनी है। कितना इजी था इसकी कटिंग। अब हम करेंगे इसको स्टिच। हम दोनों एक साइड के हिस्से, या तो आगे वाले, ये पहले हमने लिए हैं आगे वाले हिस्से, दोनों को स्टिच करेंगे जो हमने आसन लिया था। ये अब दूसरा हिस्सा लेंगे पिछले वाला, उसको भी हम यहीं से stitching करेंगे। ये आसन की हमने सिलाई कर ली है। अब हम आगे वाले हिस्से में लगाएंगे पॉकेट। अभी हमने इनको आपस में नहीं जोड़ना, अभी हम लगाएंगे पॉकेट। पॉकेट को हमने ऐसे रख लेना है इस तरह से लंबाई में। इलास्टिक का मार्जिन ऊपर से छोड़ लिया है, उसके नीचे हमने लंबी रख के पॉकेट लगानी है। दोनों साइड पे कट लगा लिए।
अब हम इसको बाहरी सीन देंगे। जब हम देखते हैं ना पॉकेट के बाहर लगी थी फिनिशिंग के लिए, इससे थोड़ी हार्डनेस आ जाती है। पॉकेट को अब हम ऐसे डबल करें, हमने 14 इंच ली थी, इसको डबल करके अब ये 7 इंच हो गई है। इस तरह से हम इसको नीचे से स्टिच करेंगे। इस तरह से हम इसको सीधा करेंगे। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा आप समझ गए होंगे कैसे बन रही है ये पॉकेट। ये जो नीचे वाला हिस्सा खुला रह गया था, हमने नीचे की सीन लगाई है, वहाँ से हम इसको स्टिच करेंगे। हम यहाँ से सिलाई लगाएंगे। अब हम दूसरा हिस्सा इसके साथ लेके नीचे से सिलाई करते हुए ऊपर जाएंगे। पॉकेट का जो पिछला हिस्सा है उसको हमने स्टिच करते हुए जाना है, आगे के हिस्से को थोड़ा सा पीछे रख लेना है ताकि जो उसका जो मुंह है पॉकेट का वो बंद ना हो। अब दूसरी साइड की हम सिलाई लगाएंगे।
आगे वाले हिस्से को पिछले हिस्से के साथ पकड़ के हमने जोड़ लिया है। अब हम देखेंगे हमने कितना रखना है, हमें मोरी कितनी चाहिए, हमारा पोंचा कितना चाहिए हमें, 9 इंच। देखो हमें ज़्यादा लगा, हमने 9 इंच रखना है तो अब हम 9 रख लेंगे क्योंकि बाकी की हम कटिंग कर देंगे। इस तरह से हम ऊपर जाते हुए स्टिच कर लेंगे इसको। जहाँ पे आसन आता है वहाँ पे बिल्कुल कम आधे इंच का मार्जिन हो। ये देखिए हम यहाँ से मेजरमेंट करेंगे, हमें चाहिए था 9। इस तरह से जब हम आसन के पास पहुँचते हैं तो थोड़ा सा कम मार्जिन लेना होता है। अगर आसन टाइट होगा तो बैठने उठने में, Palazzo पहनने में दिक्कत हो सकती है। तो इस सिलाई को हम अब डबल कर रहे हैं। अब हम इलास्टिक लेंगे अपनी कमर के हिसाब से, जितना इलास्टिक आपने लेना है उसको बीच में से ऐसे स्टिच कर लेना है। अब हम Palazzo के अंदर इसको डालते हैं इस तरह से। इस तरह से फोल्ड करना है, लेकिन ध्यान रखना है सिलाई लगाते समय इलास्टिक के ऊपर सिलाई ना आए, उसको अंदर ही रखना है।
आप इसको दूसरे मेथड से भी कर सकते हो, इसको पहले सिलाई लगा के उसके बाद भी इलास्टिक डाल सकते हो। इस तरह से आपने ध्यान से इलास्टिक डालना है कि जो सिलाई है इलास्टिक के ऊपर ना आए, जो हम सिलाई लगा रहे हैं। इस तरह से हमने ध्यान से इलास्टिक डाल लेना है। अगर इलास्टिक साथ में स्टिच हो जाएगा तो इलास्टिक स्ट्रेच नहीं होगा। अगर आपको इस तरह से मुश्किल लगे तो आप पहले इसकी सिलाई लगा सकते हैं पूरी, उसके बाद जैसे हम नाड़ा डालते हैं उस तरह से इलास्टिक को डाल सकते हैं। ये हमने इलास्टिक इसके अंदर डाल दिया। अब हम एक सिलाई जो है इलास्टिक के ऊपर लगाएंगे ताकि अंदर से वो इकट्ठा ना हो, फोल्ड ना हो। इसको हम इक्वल करेंगे, जो इसकी चुमटे हैं वो बराबर कर लिए। अब हम लगाएंगे सिलाई और इलास्टिक को साथ साथ खींचते जाना है, स्ट्रेच करते जाना है। इससे क्या होगा, अगर उसी तरह से इलास्टिक को स्टिच कर देंगे तो इलास्टिक डालने का कोई फ़ायदा नहीं है। इस तरह से दोनों साइड से स्टिच करते जाना है। अगर आपके पास हाथ वाली मशीन है तो आपको किसी की हेल्प लेनी पड़ेगी, क्योंकि ये दोनों हाथों से ही ऐसे इलास्टिक डलता है। जहाँ से आप पकड़ोगे वहीं से टाइट से पकड़ के पीछे की तरफ खींचना है।
इस तरह से। लगभग हमारा Palazzo रेडी है, सिर्फ जो नीचे की सिलाई है वो रहती है। अब हम रोल लगाएंगे। अब हम देखेंगे कि ये हमें कितनी लेंथ चाहिए थी और ये मार्जिन हमने खुला ही रखना है ऊपर से। इतना हमें रेडी चाहिए, तैयार Palazzo चाहिए। 34 हमने रखा था, 34 हम लेके यहाँ पे निशान लगा लेंगे। अब इसको उल्टा करके जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे, ताकि जब हम फोल्ड करें तो हमें दिक्कत ना आए। थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़कर बाकी हम कट कर देंगे। दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे। लंबाई रख के बाकी का हिस्सा हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। आप इसको ऐसे ही सफाई से फोल्ड कर सकते हैं। अगर ज़्यादा दिक्कत लग रही है तो इसको आयरन कर सकते हैं, इसको प्रेस कर सकते हैं यहाँ पे इसको सेट करने के लिए। इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे। जितना हमने इसकी लेंथ लेनी थी, हमने 34 लेनी थी, उतनी रख ली। बाकी हम इसको 2.5 इंच भी रख सकते हो, 3 इंच भी रख सकते हो। इसको फोल्ड कर लेना है। तो इस तरह से अब हम इसको सिलाई लगा देंगे। हमने दूसरी तरफ निशान लगाया हुआ है, उसको देखते देखते ध्यान से पकड़कर फोल्ड करके इस तरह से हम सिलाई लगा देंगे।
और ये हो गया हमारा सिंपल Palazzo, बड़े सिंपल वे में आसानी से रेडी। इस तरह की हम और भी बहुत सी वीडियो लेकर आएंगे। बेल्ट वाला Palazzo, शरारा, गरारा, हम सारी वीडियोस अपलोड करेंगे। उसके लिए आप हमारे fabric creations channel को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बनी घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो ये हो गया हमारा Palazzo रेडी। बने रहिए हमारे साथ। Thank you, bye bye.